Hello guys, welcome to my channel. आज हम गीता रावत का suit cutting करेंगे। ये lining wale suit है, ढाई मीटर कपड़ा है, ओनली शर्ट ही स्टिच करवाई थी उन्होंने। और ये मैंने ना डबल फोल्ड करके फोर फोल्ड कर लिया है। बहुत ही स्लिम ट्रिम है लड़की की, तो उसकी हिप है पैंतीस इंच। चौथा भाग हो गया पौने नौ इंच, पौने नौ, पौने दस और पौने ग्यारह बन रहा है ना। मैंने बारह इंच ले लिया था कपड़ा। और लेंथ है इस suit की बयालीस इंच, फोर्टी टू, और पैंतालीस इंच पर निशान लगा लिया है। बिल्कुल सिंपल है suit, सिर्फ lining वाला है और बोट नेक बनाना है इसका। और ये मैंने लंबाई और चौड़ाई ले ली है कपड़े की। लंबाई में तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है और चौड़ाई में दो ढाई इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। जैसे इसकी हिप पौने नौ बन रही है ना, पौने दस और पौने ग्यारह हो रहा था, साढ़े ग्यारह तक ले लिया है मैंने। और ये लंबाई और चौड़ाई कट कर ली है कपड़े की, बाकी कपड़ा साइड पर कर दिया है। अब इसकी मार्किंग करेंगे, थोड़ी सी ही मार्किंग करनी है क्योंकि प्लेट वाला suit है। ऊपर से तीरा लेना है। बोट नेक के हिसाब से जितनी हमारी बस्ट होती है ना, उससे सिर्फ दो इंच एक्स्ट्रा कम लेते हैं। पौने नौ का नौ बन रहा था ना, आठ और सात इंच तीरा लिया है मैंने और नीचे को मैंने साढ़े छः इंच लिया था। और ये पौने इंच अंदर को करके गुलाई डालते हैं अगर बोट नेक हो तो। एक बार बाहर को एक इंच की डाल देते हैं, एक बार पौना इंच अंदर को लेकर दूसरी गुलाई डाल लेते हैं। और आर्म होल की भी मैंने कम ही ली है क्योंकि ना बाजू के जो अंडर आर्म के पास से झोल पड़ते हैं अगर ज़्यादा लेंगे हम। आर्म होल की लंबाई जो होती है ना वो ज़्यादा नहीं लेनी है। एक पल्ला अंदर से निकाल दिया है और ये फ्रंट वाला है, इसकी आगे की काट जो पौने इंच की लगाई थी ना वो भी कट कर दूंगी। और ऊपर से मैंने कंधे भी डाउन कर दिए हैं साथ में ही पौना इंच। तो इसका बोट नेक कट करेंगे और lining भी लगेगी इसके ऊपर। और ये देखें अंदर को भी काट कर हमने डाल दी है और ये कंप्लीट हो गया है। जो lining है ना उसके ऊपर प्लेट की मार्किंग करेंगे, बाद में फिटिंग की मार्किंग करेंगे। स्लीव का कपड़ा बड़े आराम से निकल आया है, काफ़ी अच्छा कपड़ा था, लंबा चौड़ा ना, अच्छा ही कपड़ा लेकर आती है लड़की हमेशा। तो इसका खुला डुल्ला सा suit बन जाता है। जैसे है तो बड़ी पतली है लेकिन कपड़ा देखिए कितना ज़्यादा लेकर आई है, ढाई मीटर था। तो ये बाजू के लिए मैं ले रही हूँ, मुझे नौ इंच ही चाहिए, अगर हैवी साइज हो तो दस साढ़े दस लेते हैं, इसका नौ इंच ही चौड़ाई में लिया था। और बाजू ना बोल रही थी कि आगे की तरफ चूड़ियाँ पड़ें, जैसे ऐसी बाजू चाहिए लंबी सारी इसको, तो मैंने अट्ठाईस इंच लंबाई ली है। और मोरी अंदाजे से एक बार लगा दी है मैंने और यहाँ से साढ़े तीन इंच लेकर गुलाई डाल दी है। ये बाजू की cutting हो गई। अट्ठाईस इंच मतलब ना पूरी बाईस की इंच होती है, बाकी जो है आगे की तरफ वल पड़ जाएंगे तो वो चूड़ियाँ सी पड़ जाएंगी, जो बोल रही थी कि बाजू आगे की तरफ इकट्ठी होनी चाहिए वो लेनी है, इसलिए मैंने काफ़ी लंबी बाजू ले ली है। तो उनका कपड़ा भी काफ़ी था इसलिए फिर मैंने बना दी है। और ये lining है धोकर प्रेस करके रखी है, तो इसको मैं डबल फोल्ड करके बैक साइड के पल्ले के अकॉर्डिंग इसे कट कर दूंगी। ये देखिए ये पीछे का पल्ला रखा है suit का, ऊपर lining है डबल फोल्ड और इसको हम कट कर देंगे।
तो अब इसको स्टिच कर दूँगी। बड़ा ना कन्फ्यूज़न जा हो जाता है, बोलते हैं लोग आकर अकेली शर्ट सिलवानी है कितने पैसे लोगे, तो अकेली पैंट सिलवानी है कितने पैसे, मुझे बड़ा कन्फ्यूज़न होता है। पूरा सूट ही सिलाया करो मैं बोलती हूँ। और ये मैं लाइनिंग अटैच करके आ गई हूँ। और ये आर, आर्म होल के पास जो आगे की तरफ बढ़ता है ना कपड़ा, वो कट कर रही हूँ, क्योंकि हमने बैक साइड के पल्ले के अकॉर्डिंग ही लाइनिंग कट की थी। और ये देखिए लाइनिंग कट कर दी है। अब इसे मैं डबल फोल्ड करके प्लेट की मार्किंग करूँगी। इनकी बस्ट पैंतीस इंच है पूरी, थर्टी फाइव, तो उसका चौथा भाग हो गया पौने नौ। और एक इंच बढ़ाकर पौने दस इंच पर निशान लगाऊँगी ऊपर से, और अंदर से साढ़े तीन इंच का निशान लगाना है। ये देखिए अंदर से लगाना है साढ़े तीन, ऊपर से पौने दस, और आठ इंच लंबा प्लेट का निशान लगा देना है। सिर्फ दो ही प्लेट डालूँगी आगे की तरफ और दो ही पीछे की तरफ। ज़्यादा जो साइड वाली प्लेट है ना वो मैं स्लिम हो अगर कोई तो वो नहीं डालती, अगर ज़्यादा हैवी साइज हो तो मैं वो वाली प्लेट डालती हूँ सभी की। इस प्लेट से ही बहुत अच्छी फिटिंग आ जाएगी सेंटर वाली से, साइड वाली की ज़रूरत नहीं, क्योंकि बस्ट इनकी हैवी नहीं है। और ये प्लेट की मार्किंग हो गई है, इसको करते हैं साइड पर। अब बैक साइड के पल्ले के ऊपर भी ऐसे ही प्लेट की मार्किंग कर देंगे। ऊपर से लेना है सवा दस, पौने दस, तो अंदर से साढ़े तीन इंच लेकर आठ इंच लंबा प्लेट का निशान लगा देंगे। जो हमारी बस्ट होती है ना उसका चौथा भाग लेना है, उसमें एक इंच प्लस करके ये प्लेट की मार्किंग कर सकते हैं, कर लेते हैं। आप चाहे तो नाप भी लें इंची टेप से भी, एपेक्स के यहाँ पर आ रहा है, लेकिन मैं तो ऐसे अंदाज़ा लगा लेती हूँ बस्ट से एक इंच प्लस करके। और ये मैंने ना चार इंच चौड़ाई में और तीन इंच गहराई में कट किया है। ये बैक साइड का है, इसके ऊपर और पट्टी लगाऊंगी और फ्रंट के ऊपर मैं लगाऊंगी बुकरम का नेक। तो ये दूसरी साइड पर भी प्लेट का निशान लेकर इसको लगा देंगे। तो दूसरा नेक ना हम पेस्टिंग पेपर में कट कर लेती हूँ, क्योंकि बुकरम का बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है। यहाँ से मैंने चार इंच चौड़ाई ली है और साढ़े तीन इंच गहराई लेकर यू शेप में निशान लगा दिया है। ये बोट नेक है और अगर मैं रेडीमेड लाऊं ना तो बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, इसलिए मैं खुद ही कट करती हूँ, बोट नेक होते हैं जो। और ये देखें पहले बाहर वाली गुलाई कट कर लेते हैं, फिर अंदर वाली शेप अच्छे से कट कर लेंगे। और ये ना वाइट कलर बिल्कुल दिखना नहीं था, इसलिए मैं सूट के ऊपर रख कर कट कर रही हूँ। तो कैमरे की इतनी क्लैरिटी नहीं दिख तो यहाँ पर भी नहीं रहा। सॉरी डॉग ना शोर कर रहे हैं, आप इग्नोर करना। और ये देखिए कितना अच्छा कट हो गया है। ये फ्यूज़ पेपर ही पर ही कट किया है मैंने, बुकरम पर नहीं किया था कट। अब इसको ना मैं प्रेस के साथ चिपका लिया है। ये देखिए लाइनिंग के कपड़े के ऊपर। अब साइड से आधा आधा इंच कपड़ा कट कर दूंगी। ये देखें अब इस कपड़े को ऊपर फोल्ड कर देना है। ये देखिए, इसको ना बड़े बखिए के साथ फोल्ड कर देना है, जल्दी जल्दी हो जाएगा फोल्ड ये। अब इसको सूट के ऊपर अटैच कर देंगे सेंटर में मार्क करके निशान लगाकर। देखिए, ऐसे डबल फोल्ड करना है इसको और सेंटर में कट लगाना है और चौक चौक के साथ निशान लगा देने हैं बिल्कुल सेंटर में। ऐसे जो हम लगाएँगे ना, नेक लगाएँगे तो बिल्कुल सेंटर में आता है। और ये बैक साइड के लिए मैं रेप पट्टी भी साथ में ही कट कर रही हूँ लाइनिंग से। और ये देखिए, तिरछा कपड़ा कट करना है। आप चाहें तो इंची टेप से निशान लगाकर कट कर लें, मेरे से मैं अंदाजे से ही कट कर रही हूँ क्योंकि रोज़ का काम हो जाता है। अगर कोई बिगनर है ना तो इंची टेप से तिरछा निशान लगाकर कट कर सकता है। सवा इंच या एक इंच की चौड़ाई ही बहुत होती है, ज़्यादा चौड़ाई में नहीं लेनी लेनी रेप पट्टी। और ये बैक साइड का हमारा सूट का पल्ला अभी ना प्लेट भी डालने हैं। ये देखिए, प्लेट की मार्किंग की हुई है और बड़े ध्यान के साथ दोनों कपड़े उठाने हैं। और ये देखें, तिरछा लेकर सेंटर से आधा इंच मार्जिन लेके बाहर को निकाल देना है। ऐसे ही करके सारे प्लेट डाल देने हैं। और ये ना कपड़ा बहुत हिलने डुलने वाला ही था, कॉटन नहीं था प्योर वाला, तो इसलिए ध्यान के साथ मैंने इसको स्टिच किया है क्योंकि ये ना फिसल जाता था ये वाला कपड़ा भी। ध्यान के साथ इसको स्टिच किया है, मतलब ज़्यादा भी ना फिसलता नहीं था, अजीब सा कपड़ा था, जैसे टिश्यू का कपड़ा होता है वैसा वाला था, इसीलिए लाइनिंग लगा दी इसके। और ये रेप पट्टी लगा रही हूँ एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। ये देखें कंप्लीट हो गई पट्टी, मैंने लंबी सी ले ली थी, अगर छोटी हो जाए ना तो फिर बड़ी परेशानी होती है जोड़ डालने में मेरे को। आधी ऊपर को आधी अंदर को फोल्ड करके बड़े बखिए के साथ एक सिलाई लगा दूंगी। अगर बड़ा बखिया हो ना तो मशीन बड़ी जल्दी भागती है, अगर छोटा हो तो धीरे चलती है, इसलिए जहाँ पर बड़ा करना है मैं कर लेती हूँ बखिया बड़ा। और ये हमारा नेक हो गया कंप्लीट बैक साइड का, फ्रंट का करेंगे हम। और सूट को मैंने फोल्ड कर लिया फ्रंट के पल्ले को और सेंटर में मार्किंग कर ली है, ये देखें चौक के साथ। तो ऐसे ही हमने मार्किंग करी ना तो फिर बिल्कुल सेंटर में हमारा नेक लगता है, ये देखें। अब इसको पकड़ कर ना सेंटर में एक सिलाई लगा देंगे, लाइन के ऊपर लाइनिंग रख कर, बड़े बखिए के साथ ही लगाई है। अब मैं इसके किनारे किनारे के ऊपर एक सिलाई लगा दूंगी छोटे बखिए के साथ। बिल्कुल किनारे पर लगानी है, ना ही ऊपर लगानी है, ना ही ज़्यादा गैप छोड़ना है। ऐसे सेंटर में रख कर मैं सिलाई मशीन को तो फिर दूसरी साइड का नेक ना सेट करके पकड़ लेती हूँ हाथ से, फिर बिल्कुल सही लगता है, हिलता नहीं है नेक। अंदर से कपड़ा कट कर लेना है एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए, फिर इसे उल्टी साइड पर टर्न कर देना है और ये फ्रंट का नेक भी हमारा रेडी हो जाएगा। ये सेंटर वाली लाइन जब लगाती हूँ ना, थोड़ा बड़ा बखिया ले लेती हूँ तो फिर मैं उधेड़ लेती हूँ, तो दो चार टांके रहते हैं उसको। ये देखिए उल्टी साइड पर टर्न करके अब छोटे बखिए के साथ सिलाई लगा दूँगी और नेक हो गया है कंप्लीट। अब हमने तीरा जोड़ना है। पट्टी की ना पीछे रखकर बुकरम वाला नेक फिर लगाते हैं, फिर ना रे पट्टी को ऊपर को मोड़ देते हैं, बड़ी सफ़ाई के साथ तीरा जुड़ जाता है। ये देखें रेप पट्टी के पीछे रखा है मैंने नेक को और सिलाई लगा दूँगी। ये देखें, छोटे बखिए के साथ ही लगा रही हूँ पक्की वाली सिलाई। दोनों तीरे हमारे जुड़ गए हैं। अब हमने लगाना है फिटिंग का निशान। इनकी बस्ट है पैंतीस इंच, कमर है तीस इंच और हिप भी पैंतीस इंच है। पैंतीस का आधा होगा साढ़े सतारह। तो साढ़े सतारह लेना है, जो फालतू है दोनों साइड से हम निकाल देंगे कपड़ा। काफ़ी पतली है, ये देखें पैंतीस है इनकी हिप हिप भी और बस्ट भी। दो इंच सीधा लिया है, सात पर कमर का, चौदह इंच पर हिप का निशान ले लिया है। इस साइड पर भी दो इंच सीधा, सात पर कमर का, चौदह पर हिप का निशान ले लिया है। थर्टी इंच तो उसका आधा लेना है पंद्रह इंच और सात इंच का बच गया था यहाँ पर से। तो फिर मैंने साढ़े तीन तीन इंच का निशान लगाया। ये देखिए मैं ना एक्स्ट्रा ही मार्जिन ले लेती हूँ, ज़्यादा नहीं लेना चाहिए था इतना। अब मुझे ना फिटिंग लगाने के बाद कपड़ा कट करना पड़ेगा। और हिप है इनकी पैंतीस इंच, उसका आधा लेना है साढ़े सतारह इंच। सतारह दूना चौंतीस और एक पैंतीस हो जाता है, इसलिए साढ़े सतारह लेना है। और जो फालतू है वो दोनों साइड से निकाल देंगे। अब इनको आपस में मिला लेना है इंची टेप से फिटिंग को और इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा देनी है। पक्की वाली दो दो सिलाइयाँ लगाऊँगी इसके ऊपर। ऐसे ही दूसरी तरफ़ से भी मिला लेंगे हम। फिटिंग के निशान हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब हमने इसके ऊपर सिलाइयाँ लगानी है मशीन के पास जाकर। तो शुक्र है मैं लाइनिंग ना ऑफलाइन जोड़ जोड़ लेती हूँ, नहीं तो बार बार उठना पड़ता था मेरे को। तो लाइनिंग में जोड़ कर रखती हूँ। तो ये देखिए जहाँ पर हमने निशान लगाए हैं, वहाँ पर हमने दो दो सिलाइयाँ लगा देनी है छोटे बखिए के साथ। तो ये देखिए हमारे जहाँ जहाँ पर निशान लगे हैं, वहाँ पर सिलाई चल रही है और ऐसे मशीन को पीछे को मोड़ना है, सुई को अंदर को करके और आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक और सिलाई लगा देनी है। तो फालतू धागे भी साथ साथ ही कट कर लेने हैं। कई ना जब पूरा सूट सिल लेते हैं तब फालतू धागे कट करते हैं, लेकिन मैं साथ साथ ही कट कर लेती हूँ। तो बाद में नहीं इतना पता चलता कहाँ पर हमने लंबा धागा छोड़ा हुआ है। और इस साइड पर भी ऐसे ही फिटिंग लगा लेंगे जहाँ पर हमारा निशान लगा हुआ है फिटिंग का। सूट के दोनों साइड पर फिटिंग लगाकर मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया है और ये हमारे पास स्लीव है दोनों। अब ना इसके आगे की तरफ़ से पहले मैंने कच्चा करना है, फोल्ड करना है इसको और फिर फिटिंग के निशान लगाएँगे। और मैंने ना आर्म होल को नापा था, साढ़े सात इंच ही आ रहा था, बहुत कम आया है। अच्छी बात है, झोल नहीं आएगा अंडर आर्म के पास। और ये दो पल्ले उठाकर मैंने आगे की काट भी डाल दी है, अब इनको फोल्ड करेंगे। ये देखें बिल्कुल चिपक जाता था कपड़ा ये आपस में। और ये एक और दो बार इसे फोल्ड करना है और बड़े बखिए के साथ सिलाइयाँ लगानी है। ये ना तरपाई होगा और तरपाई वाली तरपाई करने के बाद इसे उधेड़ देगी। कई बार नहीं उधेड़ती, मुझे उधेड़ना पड़ता है सिलाइयाँ। ये देखें, वो ना मेरे से बदला लेती है। अगर मैं कहती हूँ ना जल्दी सूट दे देना सिल के, तो फिर वो ऐसे ही करती है, सिलाइयाँ नहीं उधेड़ के देती।
फिर मैं ही उधेड़ देती हूँ, मैं कहा चल कोई बात नहीं। मेरे को भी ना कस्टमर जब पीछे पड़ जाते हैं, फिर मैं उसको भी बोलती हूँ, बहन जल्दी कर दे तरपाई। और आगे की तरफ मैंने चार इंच ही लिया था, ये देखें, और पीछे की तरफ साढ़े सात इंच है। और ये इंची टेप से निशान लगाया था, लेकिन ना उनको स्लीव बहुत खुली आई थी, फिर मैंने ना दोबारा से इसकी फ़िटिंग लगा कर दी थी। अगर कोई रिजेक्शन आएगी ना, मैं तो आपको बता दूँ करूँगी कि मेरे मेरे सिले हुए suit में ये रिजेक्शन आई, उनको स्लीव बहुत खुली आई थी, बाकी suit सारा ठीक आ गया था। तो फिर मैंने बाजू के ऊपर दोबारा से फ़िटिंग लगा कर उसको दिया था। और ये देखें बा, बाजू भी बहुत ज़्यादा लंबी थी, इसलिए ही फ़िटिंग में प्रॉब्लम आ गई। फ़िटिंग लगाने के बाद में ना एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया था, काफ़ी मार्जिन बच रहा था, ये देखें। तो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया है, अब इसको सीधी करेंगे और जो काट वाली साइड है ना उसको आगे की तरफ रखूँगी। दूसरी बाजू पर भी मैंने फ़िटिंग लगा ली है, दोनों पर ही लग गई थी। और ये देखें दोनों फ़िटिंग को आपस में मिलाते हुए अंदर को कर देना है, मोड़ देना है और गोल गोल घुमाते हुए आधा आधा इंच मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा देनी है और ये हमारी बाजू अटैच हो जाएगी। ये देखें स्टेप बाय स्टेप करके हम suit सिल ही रहे हैं। बाजू अटैच होने के बाद बस घेरा फोल्ड करने को रह जाएगा। कुछ वीडियो मैंने स्किप की है, कुछ कट की है जो एक्स्ट्रा थी। मतलब कि इस suit को सिलने में जैसे तीन के घंटे लगे जाए हैं, एक घंटा आधा पौना घंटा लगा है cutting में। stitching में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है क्योंकि प्लेट वाला suit है ना, इसलिए। ये देखें बाजू हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसको सीधा करके चेक कर लूँगी कोई वल शल तो नहीं आया। ये देखें बिल्कुल सेट लग गई है। तो ये ना लाइनिंग अटैच की थी, उसकी सिलाई दिख रही थी, वो मैंने उधेड़ दी है। और दूसरी बाजू को भी ऐसे ही अटैच कर लूँगी, एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके तो इसको भी अटैच कर लूँगी मैं। ये जो टिच बटन लगते हैं ना हमारे, उसके लिए मैंने पट्टी बना ली है और इसको मैं तीरे के ऊपर जॉइंट कर दूँगी। ये देखें जो हमारा तीरा है इसके ऊपर लगा दूँगी मैं। दो तीन बार पक्कियाँ सिलाइयाँ लगा दूँगी। कहीं ना बाजू जोड़ते जोड़ते ही लगा देती हैं, वो एक ही सिलाई होती है तो फिर निकल जाती है। तो मुझे शुरू से आदत में बाद में ही ऐसे करके अटैच करती हूँ। ये दोनों तरफ पट्टी जॉइंट करने के बाद नीचे का घेरा फोल्ड कर देंगे। तो suit लगभग तैयार हो गया है, जैसे हाथी लंग पूँछ रह गई है बस घेरा फोल्ड करने वाला। तो ये देखें अब नीचे का ना ये बैक साइड का घेरा गला है जो हमने उरे पट्टी लगाई थी, एक पर एक और सिलाई लगेगी इसके ऊपर। ये फालतू धागे यहाँ भी दिखें कट कर दें। और ये देखें तीरे को ऐसे फोल्ड करके, तो ये मैंने बैक साइड का नेक है वहाँ पर बड़े बखे के साथ सिलाई लगा दी है। और ये नीचे का घेरा फोल्ड करूँगी, ये एक और दो इन बार वो फोल्ड कर देना है इसको बड़े बखिए के साथ।
ये घेरा हमारा हो गया है फोल्ड फ्रंट का और बैक साइड का भी ऐसे ही करेंगे। बस फ्रंट का एक बार करके ना इसको मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए दोनों तरफ से ऐसे मोड़कर ऐसे मोड़ना है सीधी तरफ, तो ऐसे करके चेक कर लेना है हमेशा ही। ये देखिए बराबर आना चाहिए, अगर ऊंचा नीचा हो तो धेड़ कर दोबारा से सेट करें। ये देखें बराबर आ रहा है। अब दूसरी तरफ भी ऐसे ही निशान लगा लूँगी मैं। घेरा चेक करने का ये अच्छा तरीका है ना, ऐसे ही चेक किया करें कि छोटा बड़ा ना हो जाए। और ये देखें सेट करके अब बैक साइड के ऊपर भी निशान लगा लूँगी चौक के साथ। ये देखें ऐसे निशान लगाने से दूसरा घेरा भी हमारा बिल्कुल परफेक्ट से मुड़ जाएगा। और ये भी कच्ची सिलाई लगा देनी है बड़े बखे के साथ। इसके बाद में हमने साइड वाले चाक भी फोल्ड कर देने हैं। तो ये देखिए हमारा घेरा फोल्ड हो गया है। तो अब साइड वाले चाक भी फोल्ड करके और फिर से घेरा चेक कर लेना है, कुछ भी ऊंचा नीचा ना रह जाए, बिल्कुल बराबर आना चाहिए चारों तरफ से। ये देखें जी साइड वाले चाक भी फोल्ड कर लूँगी मैं ऐसे लाइनिंग से पकड़कर। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thanks for watching.